Good morning SIDDHI HINDI online classes में आपका स्वागत है। कल हमने सूचना, वाणिज्य सूचना संचार देखा था आज और सूचना संचार की प्रक्रिया थोड़ी समझी थी। अब आगे देखते हैं। सूचना संचार में निम्नलिखित घटक जो बताए गए हैं उसके अनुसार सफलतापूर्वक का प्रयास सूचना का संचार होता है। जो कल मैंने आपको ये फॉर्मेट समझा था वही मुद्दे यहाँ पर है। तो किस तरह से ये मुद्दे कार्य करते वो है यहाँ पर। पहला, शुरुआत वक्ता से होती है। वक्ता अपने मन की सूचना भेजने वाला या वक्ता अन्य व्यक्ति या समूह को सूचित विचार पहुँचाने हेतु सूचना संचार की प्रक्रिया का प्रारंभ करता है। यहाँ पर स्वयं शब्द आया वो ठीक है, व्यक्ति या समूह ये क्या है? तो कई बार ऐसा होता है, उदाहरण के तौर पर टीचर है वो मॉनिटर को बोलता है कि तू क्लास में ध्यान रखना, कोई आवाज़ ना करो, आवाज़ करो उसका नाम लिखना। तो ये मुख्य व्यक्ति कौन हुआ? टीचर। और उसने किसको अपनी सूचना का संचार किया? मॉनिटर को। फिर मॉनिटर क्लास में खड़ा रहता है, ध्यान रखता है। तो मॉनिटर फिर बोलता है ये आवाज़ मत कर, तो मॉनिटर वक्ता है। तो पर मॉनिटर को कार्य किसने सोचा, सौंपा है? वही कि अन्य व्यक्ति या समूह को आप अपनी सूचना पहुँचाने के लिए <clears throat> पहुँचाने हेतु सूचना प्र, प्र, सूचना प्रसार की प्रक्रिया प्रारंभ करते हो, ऐसे व्यक्ति। तो वक्ता सूचना भेजने वाला होता है या वक्ता स्वयं या अन्य व्यक्ति के द्वारा अपनी सूचना पहुँचाने का प्रारंभ करता है। तो पहली शुरुआत सूचना संचार की। सूचना संचार मतलब क्या? एक जगह से दूसरी जगह सूचना पहुंचाना, उसे कहते हैं सूचना का संचार। आदान प्रदान दोनों, सिर्फ पहुंचाना नहीं, सॉरी, आदान और प्रदान। तो वक्ता से शुरुआत हुई, उसके बाद प्रस्तुतिकरण, विचारों का क्रमचय। वक्ता के द्वारा जो भी सूचना पहुंचाई गई है, सूचना का स्वरूप देने से पहले तथा संबंधित विचारों का किस प्रकार से प्रस्तुत करना है, उसके लिए किस प्रकार की भाषा, शब्द, चित्र, ध्वनि, माध्यम अनुरूप होगा कि जिसके सामने का पक्ष, व्यक्ति या समूह या सुनने वाला समझ सके, ऐसे विचार प्रक्रिया अर्थात विचारों का प्रस्तुतिकरण। यानी कि सूचना वक्ता खुद या उसने अन्य को काम सौंपा है तो वह जो सूचना है वो कैसे पहुंचानी है, उसके अंदर भाषा कैसी कर लिखनी चाहिए, चित्र का उपयोग करना है। जैसे कि ऐड आती है तो एयरटेल कंपनी है, वोडाफोन कंपनी है, लक्स साबुन की कंपनी है, तो कंपनी की शुरुआत कंपनी करती है कि भाई मुझे ऐड बनानी है। फिर तो ऐड की अलग अलग बहुत सारी कंपनी उसको कॉन्ट्रैक्ट देती है, तो कंपनियाँ क्या करती है, उसको अलग अलग लिखित में कहानी लिख के देती है, देखो इस तरह से आपको ऐड बनानी है, इस तरह से आपको कंपनी का वोडाफोन की मोबाइल की इस तरह से ऐड बनानी। देखो हम देखते हैं अलग अलग फ़ोन टीवी में लक्स साबुन, और वो अलग अलग कंपनियों की ऐड है तो वो पहले लिखित रूप से फिर छोटे से नाटक के रूप में प्रस्तुत किया थी, ठीक है, बराबर बनेगी, अच्छी लगेगी तो वो प्रस्तुतिकरण हुआ। कैसे पेश करना है, फिर भाषा का उपयोग कैसे होना चाहिए, ध्वनि आप उसको लिख कर या बोल कर या चित्रों के द्वारा समझाना चाहते हो। कई बार कई जगह सिंबल होता है खोपड़ी का और दो हड्डियों का, तो उसका मतलब ये होता है कि डेंजर, वहाँ पर हमें टच नहीं करना है। वो किसका उपयोग किया, चित्र का उपयोग किया। कई बार हॉर्न के ऊपर क्रॉस का निशान होता है कि भाई हॉर्न बजाना मना है, तो वो चित्र का उपयोग किया। कुछ कुछ बात, कुछ भाषा, कुछ आपकी सूचना ऐसी होती है जो लिख कर, जहाँ पर आप लिखते हो नो स्मोकिंग, तो वो लिख कर यानी आपने भाषा का उपयोग किया। ध्वनि, कई बार आप रेलवे स्टेशन में बैठे हो और माइक से आवाज़ आ रही है, सूचना दे रहे हैं कि यह ट्रेन इतने बजे आई, तो ध्वनि का माध्यम का उपयोग किया। यानी आपकी सूचना को किस माध्यम, भाषा, शब्द, चित्र, ध्वनि, कौन से माध्यम के द्वारा किस तरह से प्रस्तुत करनी है और मेरी सूचना किसके लायक है, कौन सुनेगा, तो सुनो, सुनने वाला समझ सकेगा कि नहीं, उसके लायक व्यक्ति क्या करता है, सूचना को प्रस्तुत करता है। संदेश और सूचना विविध साधनों, उपकरणों या माध्यमों के द्वारा वक्ता विचारों को योग्य रूप से प्रस्तुत करता है, जिससे अब हम सूचना के रूप में जानते हैं। अब पहले तो सूचना क्या है, वो कौन पहुंचाएगा वो, और सूचना कैसे देनी है वो हो गया। अब वो व्यक्ति यह भाषा पसंद, भाषा या इसमें से कोई एक चीज़ पसंद कर ली और अपने साधन और उपकरण और माध्यम के द्वारा सूचना पहुँचा देता है, प्रस्तुत कर देता है। तो सूचना प्रस्तुत हो गई तो उसे हम क्या कहते हैं, सूचना। जैसे आपके स्कूल में माइक में बोला गया कि कल छुट्टी है, तो पहले क्या होता है कि सब गांधीनगर से ऑर्डर आया तो नीचे ऑफिस में चर्चा होती है, ऑफिस के बाद टीचरों को स्टाफ रूम में बुलाया जाता है, उनके साथ चर्चा होती है, तो वो दोनों ये हुआ। फिर एक टीचर को बोला गया कि देखो आप माइक में यह तारीख, यह वार, पंद्रह तारीख को दिसंबर को और यह वार है, इतने बस स्कूल बंद रहेगी, फिर वापस यह दिन को सोलह तारीख को स्कूल शुरू की, इस तरह से आप सूचना दे दो। ऐसा यहाँ पर प्रस्तुतिकरण हो गया। फिर जिस टीचर को काम सौंपा गया उस टीचर ने माइक लिया, माइक खोला और सूचना दे दी, तो तब बन गई सूचना। माध्यम संदेश, अब देखो मैंने अभी आपको बताया माध्यम बहुत उपयोगी है। अब रोड पर तो व्यक्ति माइक लेकर खड़ा नहीं रहेगा कि यहाँ पर हॉर्न बजाना मना है, खुद यहाँ पर स्कूल है हॉर्न बजाना मना मना है ऐसा बोलेंगे तो क्या होगा, उल्टा नॉइज पॉल्यूशन वापस होगा। क्यों? क्योंकि वह व्यक्ति खुद बोल बोल के सबको बता रहा है हॉर्न मत बजाओ, हॉर्न मत बजाओ। अब उसकी आवाज़ से ही पॉल्यूशन हो गया, आवाज़ हो गई। तो वहाँ पर क्या लगा दिया, एक होर्डिंग बोर्ड लगा दिया और उसके ऊपर निशान लगा दिया। कहीं पर रोड रास्ते पर टर्न होता है तो वहाँ पर भी निशान और सिंबल होते हैं, तो वो हो गया। कई बार खोपड़ी का निशान लगा दिया, वहाँ पर कोई व्यक्ति खड़ा नहीं था, यहाँ मत टच करो मत टच करो ऐसा, पर वो निशान हो गया, लोग समझने गए, तो वहाँ पर किसका उपयोग किया गया, चित्रों का। अब रेलवे के लिए कोई निशान होगा कि भाई पाँच मिनट बाद रेल आएगी, उसके लिए किसका उपयोग किया? ध्वनि माध्यम, माइक का। इस तरह से तो योग्य माध्यम के द्वारा अपनी सूचना भेजी जाती है। तो भाषा, चित्र, ध्वनि, पत्र जैसे अलग अलग मैंने बताया ना अभी, या तो लिख, बोल बोल कर, या चित्रों के द्वारा, या ध्वनि, वो आवाज़ के द्वारा, पत्र के द्वारा, ऐसे कोई भी साधनों का उपयोग करके अपनी सूचना अन्य स्थानों पर पहुंचाई जाती है, उसे क्या कहते हैं? माध्यम। परिस्थिति और आवश्यकता अनुसार वक्ता योग्य माध्यम का उपयोग करता है। जैसी परिस्थिति, मैंने अभी आपको परिस्थिति समझाई कि रोड रास्ते के लिए माइक का उपयोग नहीं होगा या ना कोई व्यक्ति खड़ा होगा, लेकिन रोड रास्ते पर कोई सूचना है तो उसके लिए क्या होगा? चित्र। अब रेलवे में आ रही है, रेलवे जा रही है, एयरपोर्ट है, ऐसे जगह पर किसका उपयोग होगा? ध्वनि का। व्यवसाय के लिए किसका उपयोग होगा? पत्रों का, बराबर। अब घर में ही मम्मी और पापा एक दूसरे को कुछ बताना है तो कौन सी उपयोग होगा? भाषा का। टीचर है, आपको सूचना देंगे भाषा के द्वारा। संदेश की प्राप्ति और समझ। योग्य साधन माध्यम द्वारा संदेशों की वक्ता द्वारा प्रेषित सूचना संदेश जिस स्वरूप में आया हो उसी स्वरूप में सूचना संदेश के अर्थघटन की प्रक्रिया होती है, जिसे संदेश की प्राप्ति कहते हैं। अब ये इन चारों के द्वारा सूचना पहुंचाई गई, अब सामने वाले व्यक्ति को प्राप्त हो गई सूचना, और जैसे लिखी गई है वैसे उसको सूचना उसी रूप से प्राप्त होती है। फिर फिर वो श्रोता वक्ता द्वारा जिस सूचना सूचना भेजा जाता है उसे उसके प्राप्तकर्ता को सूचना का श्रोता प्रवक्ता कहा जाता है। तो सूचना संचार की प्रक्रिया सूचना को सुनने वाला अनुलक्षित और अर्थघटन करता है। अब सूचना प्राप्त हो गई, अब वो सूचना पढ़कर उसका अर्थघटन करके उसके ऊपर एक्शन करेगा। जैसे कि आपको सूचना दे दी कल छुट्टी है तो आपको सूचना प्राप्त हो गई तो आप क्या करोगे? कल स्कूल नहीं जाओगे। ये आपका क्या हुआ प्रतिभाव। रेलवे में माइक से सूचना दी गई कि पाँच मिनट लेट है तो सूचना प्राप्त हो गई। अब श्रोता सोचेगा मुझे बैठना है नहीं बैठना है, क्या करना है, ये उसका, उसको वो अर्थघटन सोचेगा, अर्थघटन के बाद वो प्रतिभाव भी देगा, सोचेगा क्या करूँ मैं, फिर निर्णय लेगा और फिर निर्णय पर अमल करेगा प्रतिभाव। सूचना संचार की प्रक्रिया इस प्रकार आगे बढ़ जाती है कि श्रोता के उत्तर मिलते ही पूरी हो जाती है। देखो श्रोता का उत्तर मिला, प्रतिभाव मिला, मतलब सूचना हो गई पूरी। अब सूचना प्राप्त हो गई, पाँच मिनट लेट है, तब यहाँ पर सोचेगा पाँच मिनट लेट है तो फिर यहीं बैठा रहता हूँ, तो ये निर्णय लिया, फिर उसने उस पर अमल किया, ठीक है बैठा रहता हूँ। पाँच मिनट रहा दे कि पाँच मिनट के बाद ट्रेन आ गई, वो चढ़ गए। एक घंटा ट्रेन लेट है, ये सूचना प्राप्त हो गई, फिर एक घंटा लेट है तो मैं क्या करूँ, वो सोचता है, अर्थघटन करता है, फिर एक घंटे के लिए वो चला जाते कहीं और नाश्ता वाश्ता करने, तो प्रतिभाव दे दिया, सूचना हो गई पूरी। तो प्रतिभाव आते ही सूचना का आदान प्रदान पूर्ण हो जाता है, सूचना संचार की प्रक्रिया वहाँ पर पूर्ण हो जाती। क्यों? श्रोता का प्रत्युत्तर अत्यंत महत्वपूर्ण होता है क्योंकि वही सूचना संचार की प्रक्रिया की सफलता निर्धारित करती है। सोचा का सूचना श्रोता का उत्तर मिला तभी पता चलता है कि उसका उत्तर मिला, मतलब उसको सूचना मिली, उसने समझ ली, तभी तो उसने उत्तर दिया हुआ है। अब माइक में अनाउंसमेंट किया छुट्टी है और दूसरे दिन एक बच्चा स्कूल जाता है तो पता चल जाता है कि उसको सूचना बराबर मिली नहीं, उसने सूचना को सुना नहीं, या तो वो उस दिन आया नहीं होगा।
और जो नहीं आए तो पता चल गया बाकी बच्चों ने सुना है, वो नहीं आए। इस तरह से सूचना संचार की प्रक्रिया सफल हो जाती है।